Hello everyone, welcome to KV Teachers Guild. So बच्चों, ये है सेकंड पार्ट क्लास थ्री ईवीएस के fourth chapter getting to know plants का। पार्ट वन में हमने डिफरेंट टाइप्स के Plants के बारे में जाना और अभी हम थे पेज नंबर फिफ्टी सिक्स पर। So leaves of different plants have different colours, shapes and sizes. अलग अलग Plants की लीव्स, पत्तियाँ कलर में, शेप में और साइज में अलग होती है। डिफरेंट कलर्स होते हैं लीव्स के, कुछ ग्रीन होती हैं, कुछ येलो होती हैं, पर्पल भी होती हैं। शेप अलग होती है, कुछ ऐसे राउंड होती हैं, कुछ लॉन्ग होती हैं, कुछ ओवल शेप में होती है। अलग उनके साइज होते हैं, कुछ स्मॉल लीव्स होती हैं, कुछ बहुत बड़ी होती है जैसे बनाना लीफ। अभी कुछ लीव्स आपको दी हैं। ये पीपल की पत्ती है, पीपल लीफ। ये मैंगो लीफ है, आम की पत्ती। ये लोटस लीफ है, कमल की पत्ती। ये है खेजड़ी ट्री की leaves. Let us explore further. आगे और एक्सप्लोर करते हैं और पता लगाते हैं। Observe the leaves in your surroundings. अपने आसपास डिफरेंट लीव्स को, पत्तियों को ऑब्जर्व करिए, देखिए। Draw colour and label them in your notebook. अब अपनी नोटबुक में उन लीव्स को आप ड्रॉ करेंगे, उन्हें कलर करेंगे और उनके नाम लिखेंगे। इस तरीके से डिफरेंट लीव्स को आपको ड्रॉ करना है और उन्हें कलर करके उनके नाम लिखने हैं। ये नीम लीफ है, नीम की पत्ती है, पीपल लीफ है, ये ओक ट्री की पत्ती है, ये बनाना लीफ है, ये मेपल लीफ है, ये मैंगो लीफ है। Okay, now describe their colour, shape, size, texture and smell to your friend in the class. अब उन लीव्स का कलर कैसा था, शेप कैसी थी, साइज कितना बड़ा या छोटा था, टेक्सचर छूने पर वो कैसी लगी, स्मेल कैसी थी, ये क्लास में आप अपने फ्रेंड को बताएँगे। मान लीजिए एक लीफ आपने ऑब्जर्व की है, नीम। नीम लीफ हमें बताना है कलर, तो नीम लीफ का कलर होगा ग्रीन। देन शेप है, लॉन्ग होती है लीफ लेकिन पतली होती है, narrow and long. Then size क्या है, मीडियम साइज होता है, बहुत बड़ी लीफ नहीं होती है नीम की, ना ही बहुत छोटी, स्मॉल साइज होता है, मीडियम साइज है। टेक्सचर इसका स्मूथ है, छूने पर नीम की पत्ती अगर आप टच करेंगे तो स्मूथ आपको लगेगी, वो मुलायम लगेगी। और स्मेल उसमें से स्मेल अगर करेंगे स्ट्रॉन्ग हर्बल स्मेल आएगी आपको, स्ट्रॉन्ग हर्बल स्मेल। ओके, कोई और भी लीफ आप ले सकते हैं, जैसे आपने मैरीगोल्ड की लीफ ली, देखो ये मैरीगोल्ड लीव्स हैं। तो लीव्स नाम आपने लिखा मैरीगोल्ड। लीव्स का कलर क्या है, ग्रीन। शेप क्या है, लॉन्ग है, लेकिन इनके एजेस आप देखेंगे इस तरीके से जिगजैग है और साइज में ये स्मॉल है।
edges, size small और टेक्सचर अगर आप इसकी लीव्स को टच करके देखें तो थोड़ी सी रफ आपको लगेगी, स्मूथ नहीं लगेगी। सो आप लिखेंगे स्लाइटली रफ। और स्मेल होती है इनकी थोड़ी सी फ्लोरल स्मेल होती है, माइल्ड, हल्की सी स्मेल आती है, बहुत स्ट्रांग नहीं नीम लीव्स के जैसे, माइल्ड फ्लोरल, ओके, फ्लावर जैसी, ठीक है। ये सभी चीज़ें जो लीव्स आपने देखी हैं, बनाई हैं, पेस्ट की है, उनके बारे में आप लिखेंगे नाम क्या है उस प्लांट का, लीव्स का कलर क्या है, शेप कैसी है, साइज़ कैसा है, स्मॉल है, बिग है या फिर मीडियम साइज़ की है, टच करने पर टेक्सचर कैसा है और स्मेल कैसी है। Now what statements can we make about leaves after doing this activity? ये एक्टिविटी करने के बाद आप क्या स्टेटमेंट लीव्स के बारे में क्या एक लाइन कह सकते हैं? तो एक्टिविटी में जब आप बहुत तरह की लीव्स देखेंगे, उनके अलग कलर्स होते हैं, शेप में अलग होती है, साइज में अलग होती है, डिफरेंट स्मेल होती है, टेक्सचर अलग होता है। तो आप एक स्टेटमेंट लिख सकते हैं that leaves come in, leaves are of different colours, leaves अलग अलग कलर्स की, शेप्स की और साइजेस की होती हैं, एंड साइजेस, और उन सभी की अपनी अलग स्मेल होती है कि ये भी स्टेटमेंट आप लिख सकते हैं। They have distinct smell, distinct उनकी अपनी अलग स्मेल होती है। Okay, next, now leaves smell different from each other. Leaves एक दूसरे से डिफरेंट होती है स्मेल में। I have noticed that tulsi, coriander, curry leaves, mint and lemon grass all have wonderfully different smells, Raj told Simi. अब राज सिमी को कहता है कि मैंने ये नोटिस किया है कि तुलसी की लीव्स, कोरिएंडर धनिया की लीव्स, करी लीव्स कड़ी पत्ता की जो लीव्स होती हैं, मिंट पुदीने की लीव्स और लेमन ग्रास की लीव्स, इनके जो पत्तियां हैं इनकी स्मेल एक दूसरे से काफ़ी अलग है। नाउ सिमी टोल्ड राज, तो अब सिमी राज से कहती है have you ever rubbed a mango leaf, क्या तुमने कभी एक मैंगो की लीफ पत्ती को रब किया है हाथ पर, एंड स्मेल इट, और फिर उसको स्मेल किया है। I love the smell, मुझे उसकी स्मेल बहुत अच्छी लगती है। फिर राज कहता है दिस कॉन्वर्सेशन रिमाइंड्स मी, इस बातचीत से मुझे याद आया of the lovely smell of mangoes, कि मैंगोज की स्मेल कितनी अच्छी होती है। My brother is not able to see, मेरा भाई देख नहीं सकता है, but he can immediately smell any fruits nearby, लेकिन आसपास कोई भी फ्रूट हो इमीडिएटली उसको स्मेल आ जाती है। फ्रूट्स को हम देखकर तो पहचानते ही हैं, लेकिन उनकी स्मेल्स भी डिफरेंट होती है, तो स्मेल से भी आप पहचान सकते हैं। वो मैंगो को, पाइनएप्पल को, जैक फ्रूट, गुआवा और जामुन को स्मेल से पहचान लेता है। मैंगो यानी कि आम, पाइनएप्पल, अनानास बोलते हैं हिंदी में, जैक फ्रूट, कटहल, गुआवा, अमरूद और जामुन। तो इन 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 सभी को वो, क्योंकि ब्लाइंड है, देख नहीं सकता है, तो स्मेल से ही पहचान लेता है। अब एक एक्टिविटी है, आपको ब्लाइंड फोल्ड करना है खुद को, आंख पर पट्टी बांध लेनी है। जब आपका फ्रेंड कुछ फ्रूट्स धीरे धीरे आपके पास लेकर आएगा तो आपको देखना है कि कितनी दूर से आप उसकी स्मेल को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, पहचान सकते हैं। आंखें आपकी बंद है, आप देख नहीं सकते, स्मेल से पहचानना है। Now repeat the same experiment with piece of cut fruit. आप फ्रूट को काट लीजिए, पहले बिना काटे फ्रेंड आपका धीरे धीरे पास लेकर आएगा, कितनी पास से आप पहचान पाते हैं वो आपको देखना है। फिर कट करने के बाद देखिए, कट करने के बाद स्मेल आपको ज़्यादा आती है, तो फिर देखिए कितनी दूर से आप पहचानते हैं। Was it easier to recognise cut fruit by the smell rather than the whole uncut fruit? तो क्या कट फ्रूट को रिकॉग्नाइज करना, पहचानना आसान होता है पूरे फ्रूट, अनकट फ्रूट को बाय स्मेल पहचानने से? बिल्कुल, इसका आंसर यस होगा, आप चाहे तो करके देख लीजिए। एक पूरा फ्रूट की स्मेल और एक कट करने के बाद स्मेल, कट करने के बाद स्मेल ज़्यादा आती है। Which fruit could you smell from farthest away? कौन सा वो फ्रूट है जिसको आप बहुत दूर से स्मेल से पहचान सकते हैं? इस एक्सपेरिमेंट को आप घर पर भी ट्राई करेंगे, ठीक है। तो बहुत सारे फ्रूट्स आप लेंगे, स्कूल में लेकर जाएंगे, जैसे मैंगोज लेकर जा सकते हैं अगर सीज़न है उस टाइम पर, एप्पल ले जा सकते हैं, ग्रेप्स ले जा सकते हैं, ग्रेप्स, बनाना ले जा सकते हैं, उसको भी आप स्मेल से पहचान सकते हैं। Then एक ऑरेंज को आप स्मेल से पहचान सकते हैं इजीली, लेमन को भी पहचान सकते हैं, papaya, lychee, guava, watermelon, watermelon, then peach, ठीक है। ये सभी फ्रूट्स आप स्कूल में लेकर जाएंगे या घर पर और देखेंगे कि इनको कट करने के बाद या होल फ्रूट आप कितनी दूर से बाई स्मेल इन्हें रिकॉग्नाइज कर सकते हैं या नहीं। Okay, next, now parts of plant, plant के parts. While learning about plants, plants के बारे में लर्न करते हुए, पढ़ते हुए, we use the names of many parts of plants. बहुत सारे प्लांट्स के पार्ट्स के नाम हमने यूज़ किए हैं, जैसे रूट्स, जड़, स्टेम्स, तना, लीव्स, पत्तियां, फ्लावर्स, फूल, फ्रूट्स, फल और सीड्स, बीज। Let us now look at a picture of tomato plant. अब हम एक टमाटर के प्लांट की पिक्चर देखते हैं and carefully observe the different parts, और डिफरेंट पार्ट्स को केयरफुली ऑब्जर्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है, what are the different parts of a plant? एक प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स कौन कौन से हैं? तो प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स होते हैं रूट्स, स्टेम्स, आंसर आप लिखेंगे roots, stems, leaves, flowers, Fruits and seeds. Okay, make different parts of a plant and label them. अब आपको ये करना है, ये प्लांट की पिक्चर आप ड्रॉ करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ज़रूर आता है कि एक प्लांट की पिक्चर आपको देंगे और बोलेंगे डिफरेंट पार्ट्स को लेबल करिए। ये पिक्चर आप ड्रॉ करेंगे, then आपको डिफरेंट पार्ट्स को लेबल करना है। ये रूट्स हैं, जड़ें हैं, ये टमेटो प्लांट की रूट्स हैं जो ज़मीन के, अ, सॉइल के अंदर होती है। फिर ये स्टेम है, तना है जो बिल्कुल ग्राउंड से लगा होता है। फिर स्टेम से निकलती हैं लीव्स, स्टेम से निकलती है ब्रांचेस, और ब्रांचेस के ऊपर होती हैं लीव्स, फ्रूट्स और फ्लावर्स। ओके, और फ्रूट्स के अंदर होते हैं सीड्स। तो इन्हें आप लेबल करेंगे। ये रूट्स हैं, ये स्टेम है, then ये फ्रूट है, यहाँ पर लिखेंगे fruit, F R U I T. उसके बाद ये लीफ है, पत्ती है एक लीफ, और ये है flower. Okay, root, stem, flower, leaf and fruit, और ये फ्रूट के अंदर है सीड, बीज। ठीक है, ये प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स हैं। Now activity आपके लिए, get to know barks. Barks हम बोलते हैं प्लांट के जो स्टेम है, तना है, उसके ऊपर ही जो छाल होती है, आउटर जो कवरिंग होती है उसकी। Bark is the hard outer covering of a tree trunk. पेड़ के ट्रंक की, तने की जो हार्ड आउटर कवरिंग, बाहरी कवरिंग होती है जिससे वो कवर्ड होता है, उसे हम बार्क बोलते हैं, उसकी छाल बोलते हैं। टच एंड लुक केयरफुली, आप बार्क को टच करिए, ध्यान से देखिए। At the bark of a tree, do you see any animals, insects और Plants ऑन इट? क्या आपको उसके ऊपर कुछ इंसेक्ट्स तो ज़रूर आपको दिखाई देंगे। बार्क के ऊपर कुछ एनिमल्स आपको दिख सकते हैं। जनरली अगर आप देखें कई बार स्क्विरल हो सकती है, पेड़ के ऊपर ऊपर चढ़कर जा रही हो, या फिर कोई लिजर्ड आपको दिख सकती है। इंसेक्ट्स में, अ, एंट्स आपको दिख सकती है, तो आप लिख सकते हैं जो भी आप देखेंगे। सपोज करिए आपने कोई एंट देखी, उसके ऊपर स्पाइडर दिख सकती है, या फिर कोई हो सकता है दूसरा प्लांट उग गया हो। ठीक है, press the sheet of a paper on the bark. एक पेपर की शीट लेंगे, बार्क के ऊपर उसे प्रेस करेंगे अच्छे से। Gently move a crayon और अ pencil repeatedly on it, और उसके ऊपर रिपीटेडली यहाँ पर एक क्रियॉन या फिर पेंसिल, अ, चलाएँगे, मूव कराएंगे, करेंगे। सी what you have, तो आप देखेंगे एक बहुत सारी रफ लाइनें आपको उसके ऊपर दिखाई देंगी। राइट the name और description of your tree on the reverse of the paper. जो भी आपने, अ, ऑब्जर्व किया है डिस्क्राइब करिए अपने ट्री को इस पेड़ के, अ, सॉरी जो, जो पेपर है जिस पर आपने क्रियॉन चलाया था उसके पीछे बैक पर। Now collect all the papers of your friends. अब अपने फ्रेंड्स के सारे पेपर कलेक्ट कर लीजिए and see if you guess the tree just by looking at the bark pattern. अब आप देखेंगे हर ट्री का बार्क का पैटर्न भी अलग होता है। अगर गवावा ट्री को आप देखें देखो ये गुआवा ट्री का ट्रंक है, तो इसकी जो बार्क है उसको आप देखें स्मूथ है कंपैरेटिवली अगर आप मैंगो ट्री के ट्रंक को देखें। ये मैंगो ट्री का ट्रंक है, देखिए इसकी बार्क बिल्कुल डिफरेंट है। तो जिस बच्चे ने मैंगो ट्री के ऊपर उस पेपर को रख के क्रियॉन को चलाया होगा, ये जो इसकी बार्क की शेप है इस तरीके से उसको एक पैटर्न मिलेगा अपने पेपर के ऊपर। ये एप्पल ट्री का ट्रंक है, तो इसका, इसकी बार्क देखिए, ये भी कंपैरेटिवली उसके, उससे अगर दोनों से आप कंपेयर करेंगे डिफरेंट है। जो गुआवा ट्री है उससे थोड़ी ज़्यादा रफ है, लेकिन मैंगो ट्री से स्मूथ है। और ये बनाना ट्री का ट्रंक है, जो, अ, केले का पेड़ होता है उसका ट्रंक आप देखेंगे, अगर टच करेंगे बिल्कुल स्मूथ आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है ट्री के जो ट्रंक्स हैं वो भी डिफरेंट टाइप के होते हैं, उनकी जो बार्क्स हैं वो भी अलग होती हैं। तो अब सभी बच्चों ने क्योंकि अलग-अलग ट्रीज़ को सेलेक्ट किया होगा तो उनकी, उनका जो पेपर है उसके ऊपर पैटर्न भी डिफरेंट होगा। अब आप देखिए कि क्या सिर्फ एक पेपर को देखकर उसके ऊपर जो बार्क का पैटर्न है उसको देखकर आप बता सकते हैं कि वो कौन सा ट्री है, ये आप देखेंगे। Did you notice any other animals, birds and insects on the plant? क्या प्लांट के ऊपर आपने किन्हीं एनिमल्स को, बर्ड्स को या इंसेक्ट्स को देखा? तो हो सकता है आपने एंट्स को देखा हो प्लांट के, अ, ट्रंक के ऊपर, ऊपर किसी बर्ड को देखा हो, क्रो को देखा हो उसके ऊपर बैठे हुए, या स्पैरो को देखा हो, स्क्विरल को देखा हो दौड़ते हुए, स्क्विरल, अ, या फिर, अ, मंकी को देखा हो, मंकी एटसेट्रा। ठीक है, जो भी चीज़ें आपने उस प्लांट के ऊपर देखी, बर्ड्स को, एनिमल्स को, इंसेक्ट्स को, वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। What were they doing? अब एनिमल्स क्या कर रहे थे? स्क्विरल हो सकता है क्लाइंब कर रही हो, क्लाइंबिंग, मंकी हो सकता है जंप कर रहा हो एक, अ, ब्रांच से दूसरी ब्रांच पर, जंपिंग या स्विंगिंग, स्विंग कर रहा हो, झूल रहा हो, स्विंगिंग उसकी ब्रांचेस से, या फिर हो सकता है कोई एनिमल रेस्ट कर रहा हो उसके ऊपर, स्पैरो है या फिर क्रो है। ठीक है, तो जो भी वो कर रहे थे वो आप यहाँ पर लिखेंगे। क्लाइंब कर रहे थे, जंप कर रहे थे, स्विंग कर रहे थे, रेस्ट कर रहे थे, resting. Next, now do you know, क्या आप जानते हैं शुगर is produced, ये कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, sugar is produced from the sugar cane stem. Sugar, चीनी जो बनती है वो शुगर केन जो गन्ना होता है उसके स्टेम से, उसके तने से बनती है। देखो ये है शुगर केन, देखो ये शुगर केन Plants हैं और ये इनका स्टेम आप देख रहे हैं, इससे बनती है शुगर, चीनी। ओके, सो शुगर किससे बनती है? शुगर केन प्लांट के स्टेम से।
Next is bamboo is the tallest grass. Grass की जब हम बात करते हैं, घास हमें लगता है बहुत छोटा होता होगा, लेकिन हमने चैप्टर में देखा था पार्ट वन में कि शुगर केन और बैम्बू दोनों ही ग्रास है, दोनों ही घास है, हालांकि ये टॉल ग्रासेस हैं, ऊंचे ग्रास हैं। तो सबसे टॉलेस्ट, सबसे ऊंचा ग्रास कौन सा होता है? वो होता है बैम्बू। देखो ये है बैम्बू Plants, लेकिन इन्हें आप ट्रीज नहीं कहेंगे, ये पेड़ नहीं है, ये क्या है? ये ग्रास है। क्योंकि ट्रीज हमने क्या देखे थे कि ट्रीज का जो स्टेम होता है वो थिक होता है, हाइट में बहुत ज़्यादा वो होते हैं, बहुत सारी उनमें लीव्स, ब्रांचेस होती हैं। तो इनका स्टेम आप देखिए ग्रीन स्टेम है, ग्रीन और ऐसा पतला स्टेम होता है ग्रासेस का, ठीक है, और लीव्स उनकी पतली होती है, लंबी होती है इस तरीके से। तो बैम्बू ये टॉलेस्ट ग्रास है, ये होता है bamboo. Now Rafflesia seen in Mizoram is the biggest flower and is as big as an umbrella. Rafflesia एक फ्लावर है जो मिजोरम में मिलता है, ये सबसे बड़ा फ्लावर है, बिगेस्ट फ्लावर है। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है बिगेस्ट फ्लावर कौन सा है, वो है रेफ्लेसिया, और ये बिल्कुल अम्ब्रेला जितना बड़ा होता है। देखो ये है रेफ्लेसिया और ये वर्ल्ड का बिगेस्ट फ्लावर है। ओके, सो तीन इन्फॉर्मेशंस आपको यहाँ से मिली। एक तो शुगर बनती है शुगर केन से, टॉलेस्ट ग्रास सबसे ऊंचा ग्रास है बैम्बू, और सबसे बड़ा फ्लावर है रेफ्लेसिया जो कहाँ पर मिलता है? मिजोरम में, और ये बिल्कुल एक अम्ब्रेला जितना बड़ा होता है। That's all for now. इसके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उन्हें हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। होपफुली चैप्टर आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching.